हमारे वीडियो अंग्रेजी में देखने के लिए फॉलो करें हमारा ही दूसरा YouTube channel Drishti IAS English. प्रिय व्यूअर्स, Drishti IAS के नए प्रोग्राम Prelims Practice Quiz में हम यूपीएससी और अलग-अलग स्टेट पीसीएस की प्रारंभिक परीक्षाओं में पूछे गए सवालों को विश्लेषण के साथ हल करेंगे। जानकारी के साथ-साथ सही उत्तर का चयन करते समय कौन से ट्रिक कारगर साबित होते हैं, उन्हें भी सीखेंगे। विकल्पों की छटनी करना, बुनियादी अवधारणा को समझना, तथ्यों और अतिवादी व विशेष शब्दों पर ध्यान देने का अभ्यास करने की भी कोशिश करेंगे। इस कार्यक्रम के तहत हम हर एपिसोड में पांच सवालों को हल करेंगे। टीम दृष्टि द्वारा हाल ही में लॉन्च की गई प्रीलिम्स प्रैक्टिस सीरीज नामक पुस्तक श्रृंखला को आधार बनाइए। इसमें यूपीएससी समेत विभिन्न प्रारंभिक परीक्षाओं में पूछे गए करीब आठ से दस हजार प्रश्नों का संकलन उत्तर व विश्लेषण के साथ तैयार किया गया है। इस सीरीज की कुछ किताबें मार्केट में आ चुकी हैं और कुछ आने वाले समय में आएंगी।
Prelims Practice Quiz के सेशन 12 में आपका स्वागत है। आज के सेशन में हम अर्थव्यवस्था से जुड़े प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। आज का पहला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, भारत सरकार द्वारा कोयला क्षेत्र का राष्ट्रीयकरण इंदिरा गांधी के कार्यकाल में किया गया था। दूसरा, वर्तमान में कोयला खंडों का आवंटन लॉटरी के आधार पर किया जाता है। तीसरा, भारत हाल के समय तक घरेलू आपूर्ति की कमी को पूरा करने के लिए कोयले का आयात करता था, किंतु अब भारत कोयला उत्पादन में आत्मनिर्भर है। उपर्युक्त में से कौन सा या से कथन सही है या फिर है? ए केवल एक, बी केवल दो और तीन, सी केवल तीन या फिर डी एक दो और तीन। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, यानी केवल पहला कथन ही सही है। आइए इसके विश्लेषण पर एक नजर डालते हैं। प्रिय व्यूअर्स, इस सवाल को हम एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व कर सकते हैं। दरअसल इस सवाल का तीसरा कथन जनरल कंसेप्शन पर बेस्ड है। हमने इस बारे में कई किताबों और अखबारों में पढ़ा ही होगा कि भारत में जो कोल रिजर्व्स हैं उनका यूज काफी ज्यादा हो रहा है, इसलिए कोयला संसाधन पर काफी ज्यादा दबाव भी है। यह भी सही है कि कोल रिजर्व के मामले में भारत दुनिया के बड़े देशों में शामिल है। प्रोडक्शन के मामले में भी भारत काफी आगे है। अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी की माने तो साल 2019 में भारत चीन के बाद दुनिया का सबसे बड़ा उत्पादक रहा है। भारत ने 2019 में सात सौ उनहत्तर मिलियन टन कोयले का प्रोडक्शन किया।
हालाँकि आंकड़े यह भी बताते हैं कि भारत में जितनी ऊर्जा का उत्पादन होता है, उसमें सत्तर फ़ीसदी के उत्पादन में कोयले का सहारा लिया जाता है। लेकिन भारत में कोयले का जितना उत्पादन होता है, उससे केवल पिचहत्तर फ़ीसद की ही पूर्ति हो पाती है। इसलिए भारत को मांग पूरी करने के लिए कोयले का इंपोर्ट करना पड़ता है। इंपोर्ट के मामले में भी भारत चीन के बाद दूसरे नंबर पर है। यानी यह कथन सही नहीं है कि भारत अब कोयला उत्पादन में आत्मनिर्भर हो गया है। इसलिए तीसरा कथन गलत हो जाता है। फ्रेंड्स, तीसरा कथन गलत होते ही हम ऑप्शन को एलिमिनेट कर सकते हैं और उत्तर एक हो जाएगा। इस सवाल का दूसरा कथन भी गलत है क्योंकि भारत में कोयला खंडों के एलोकेशन के लिए लॉटरी नहीं, बल्कि नीलामी की प्रोसेस की जाती है। इसके बाद में हम पहले कथन पर आते हैं जो कि सही है, क्योंकि भारत में कोयला क्षेत्र का नेशनलाइजेशन दो चरणों में हुआ था। पहला चरण 1971-72 में हुआ, जिसमें कोकिंग कोल खानों का नेशनलाइजेशन हुआ, जबकि दूसरा चरण 1973 में हुआ, जिसमें नॉन कोकिंग कोल खानों का नेशनलाइजेशन हुआ, और उस समय इंदिरा गांधी ही भारत की प्रधानमंत्री थी। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। औद्योगिक रोजगार स्थायी आदेश केंद्रीय संशोधन नियम 2018 के अनुसार, पहला, यदि नियत अवधि रोजगार के लिए नियमों को कार्यान्वित किया जाता है तो फर्मों या कंपनियों के लिए कामगारों की छंटनी करना अपेक्षाकृत आसान हो जाता है। दूसरा, अस्थायी कामगारों के मामले में रोजगार समाप्त करने के लिए कोई नोटिस देना आवश्यक नहीं होगा। उपर्युक्त में से कौन सा या से कथन सही है या फिर है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, या फिर डी ना तो एक ना ही दो। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, यानी दोनों ही कथन सही हैं। आइए इसके विश्लेषण पर एक नजर डालते हैं। प्रिय व्यूअर्स, आजादी के पहले से चले आ रहे 1946 के औद्योगिक रोजगार केंद्रीय नियमों में बदलाव करने के लिए 2018 में नए नियम लाए गए थे। दोस्तों, इन नियमों में फिक्स्ड टर्म एम्प्लॉयमेंट का प्रावधान किया गया है। नियमों के मुताबिक एक फिक्स्ड टर्म एम्प्लॉयमेंट वर्कमैन वह कामगार है जो एक नियत अवधि के लिए किसी रोजगार के लिए कॉन्ट्रैक्ट करता है। इन नियमों में यह व्यवस्था भी की गई है कि समान कार्य घंटे, मेहनताना, भत्ते और दूसरे लाभ जैसी सुविधाएं जो एक स्थायी कामगार को मिलती हैं, वैसी ही सुविधाएं इन फिक्स्ड टर्म एम्प्लॉयमेंट वर्कमैन को भी दी जाएंगी। जानकार बता रहे हैं कि फिक्स्ड टर्म होने से अब फर्म या कंपनियों के लिए कामगारों की छंटनी करना पहले से आसान हो गया है, क्योंकि इससे बिचौलियों का रोल भी खत्म हो रहा है। इसलिए पहला कथन सही है। इन नियमों में अस्थायी कामगारों के मामले में कहा गया है कि अगर कोई एम्प्लॉयर किसी ऐसे अस्थायी कामगार को काम से हटाना चाहता है तो चाहे मासिक दर से काम करता हो, साप्ताहिक दर से या नकद दर से, उसके लिए कोई नोटिस देना जरूरी नहीं होगा। इसलिए दूसरा कथन भी यहाँ सही है।
तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, सेवा क्षेत्र उपागम किसके कार्य क्षेत्र के अधीन कार्यान्वित किया गया था? ए, एकीकृत ग्रामीण विकास कार्यक्रम, बी, अग्रणी बैंक योजना यानी lead bank scheme, C, Mahatma Gandhi राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना या फिर डी, राष्ट्रीय कौशल विकास मिशन। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी यानी अग्रणी बैंक योजना। आइए इसके विश्लेषण पर एक नजर डालते हैं। प्रिय व्यूअर्स, यह एक स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है और फैक्ट बेस्ड भी, इसलिए एंश्योर होने के बाद ही इसे अटेम्प्ट करना सही है। चलिए अब सेवा क्षेत्र उपागम के बारे में बात करते हैं। दरअसल सेवा क्षेत्र उपागम की शुरुआत अप्रैल उन्नीस सौ नवासी में की गई थी। इसका मकसद था कि नियोजित और क्रमबद्ध तरीके से ग्रामीण और उपशहरी क्षेत्रों का विकास किया जाए, जिसके लिए सभी अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों और क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों का सहारा लिया जा सकता है। बता दें कि सर्विस एरिया अप्रोच सभी अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों और क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों पर लागू है, जिसे लीड बैंक स्कीम के तहत ही कार्यान्वित किया गया। सर्विस एरिया अप्रोच के तहत ग्रामीण और उपशहरी क्षेत्रों में हरेक बैंक शाखा को इस बात के लिए नामित किया जाना था कि उन्हें 15 से 25 गांवों के क्षेत्रों में अपनी सेवाएं देनी हैं और उस क्षेत्र में बैंक क्रेडिट्स को सभी जरूरतों को पूरा करने की जिम्मेदारी भी उन्हीं बैंक शाखाओं की थी। इस अप्रोच का प्राथमिक उद्देश्य प्रोडक्टिव लैंडिंग को बढ़ाना था। इसके अलावा बैंक क्रेडिट, उत्पादन, उत्पादकता और बढ़ते आय स्तर के बीच लिंक को मजबूत करना भी इस अप्रोच का एक उद्देश्य है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, भारत में गौण खनिज के प्रबंधन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, इस देश में विद्यमान विधि के अनुसार रेत एक गौण खनिज है। दूसरा, गौण खनिजों के खनन पट्टे प्रदान करने की शक्ति राज्य सरकारों के पास है, किंतु गौण खनिजों को प्रदान करने से संबंधित नियमों को बनाने के बारे में शक्तियां केंद्र सरकार के पास हैं। तीसरा, गौण खनिजों के अवैध खनन को रोकने के लिए नियम बनाने की शक्ति राज्य सरकारों के पास है। उपर्युक्त में से कौन सा या से कथन सही है या फिर है? ए केवल एक और तीन, बी केवल दो और तीन, सी केवल तीन या फिर डी एक, दो और तीन। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए यानी केवल पहला और तीसरा कथन ही सही है। आइए इसके विश्लेषण पर एक नजर डालते हैं। प्रिय व्यूअर्स, यह सवाल पूरी तरह से कानून पर आधारित है, इसलिए ऐसे किसी भी सवाल को अटेम्प्ट करने से पहले हमें उस कानून की कुछ मूल और बड़ी बातों के बारे में जानकारी होनी ही चाहिए।
फ्रेंड्स, दरअसल यह सवाल खान एवं खनिज विकास एवं विनियम अधिनियम उन्नीस सौ सत्तावन से पूछा गया है, इसलिए हम सीधे यह देखेंगे कि सवाल में जो कथन दिए गए हैं उनका संबंध इस कानून की किस धारा से है। बता दें कि इस कानून की धारा तीन ई में गौण खनिजों का जिक्र है। कानून गौण खनिजों में इमारती पत्थर, बजरी, मामूली मृत्तिका, अलग-अलग कार्यों में उपयोग होने वाली मामूली बालू को शामिल करता है। इस हिसाब से पहला कथन सही है कि रेत को भारत में गौण खनिज माना गया है। गाइस, अब दूसरी स्टेटमेंट पर आते हैं। इस कथन के दो पार्ट्स हैं, हमें दोनों की ही जांच करनी होगी। हो सकता है पहला पार्ट सही हो और दूसरा गलत, या दोनों पार्ट्स ही गलत हो। बता दें कि इस कानून की धारा पांच में साफ किया गया है कि खनन पट्टों को ग्रांट करने की शक्ति राज्य सरकारों के पास है, लेकिन इस कथन का दूसरा पार्ट गलत है क्योंकि धारा पंद्रह में स्पष्ट किया गया है कि खनन पट्टों, खदान पट्टों और अन्य रियायतों के अनुदान के संबंध में नियम बनाने की शक्ति राज्य सरकार के पास है, ना कि केंद्र के पास। इसलिए दूसरा कथन गलत हो जाता है। प्रिय व्यूअर्स, यहाँ आखिरी कथन सही है क्योंकि इस कानून की धारा तेईस सी में स्पष्ट है कि रेत के अवैध खनन, उसके परिवहन और भंडारण को रोकने के लिए नियम बनाने की शक्ति राज्य के पास है। एक महत्वपूर्ण बात आपको बता दें कि इस कानून में 2020 में खनिज कानून संशोधन अध्यादेश लाकर बदलाव किए गए हैं। उस संबंध में हमने टू द पॉइंट और करंट न्यूज प्रोग्राम में विस्तृत जानकारी दे दी है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, भारत का अधिकांश विदेशी ऋण सरकारी स्तवों के ऋणी होने के द्वारा है। दूसरा, भारत का सारा विदेशी ऋण यूएस डॉलर के मूल्य वर्ग में है। उपर्युक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, या फिर डी ना तो एक ना ही दो। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, यानी दोनों ही कथन गलत हैं। आइए इसके विश्लेषण पर एक नजर डालते हैं। प्रिय व्यूअर्स, यूपीएससी Economics में अक्सर ऐसा सवाल पूछता है जिसमें आंकड़ों पर जोर दिया जाता है। इन सवालों में एक बात ध्यान देने वाली होती है कि जब भी कथन इस तरह हो जिनमें लगातार वृद्धि या लगातार कमी, सबसे ज्यादा या सबसे कम की बात होती है तो वे अक्सर गलत ही होते हैं। दोस्तों, अब हम सवाल में पूछे गए कथनों की जांच करते हैं। यहाँ विदेशी ऋण के बारे में पूछा जा रहा है। फ्रेंड्स, केंद्र सरकार विदेशी ऋण पर हर साल अपनी रिपोर्ट जारी करता है। 2018-19 की रिपोर्ट के मुताबिक 2019 में मार्च के आखिरी तक भारत का विदेशी ऋण 543 बिलियन डॉलर रहा। यह मार्च 2018 के मुकाबले 2.5% ज्यादा था। रिपोर्ट पर आगे नजर डालने पर पता चलता है कि इस लॉन्ग टर्म डेप्ट में सबसे ज्यादा हिस्सा वाणिज्यिक उधारी का था, ना कि गवर्नमेंट एंटिटीज का।
इसलिए पहला कथन गलत है। इस बाहरी उधारी के मामले में मूल्य वर्ग की बात करें तो इसमें सबसे बड़ा हिस्सा अमेरिकी डॉलर का रहा, जो कि पचास दशमलव पाँच प्रतिशत था। इसके बाद भारतीय रुपये की हिस्सेदारी पैंतीस दशमलव सात प्रतिशत रही, इसलिए दूसरा कथन भी यहाँ गलत हो जाता है। विदेशी ऋण होता क्या है? फ्रेंड्स, विदेशी ऋण किसी बैंक की उधारी का वह हिस्सा है जो विदेशी उधारदाताओं से लिया जाता है। इसमें वाणिज्यिक बैंक, सरकारें या अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थान शामिल हो सकते हैं। इस उधारी की खास बात यह भी है कि यह जिस मुद्रा में ली जाती है उसका रिपेमेंट भी उसी मुद्रा में करना होता है। दोस्तों, इस विदेशी ऋण को अलग-अलग विषय में कुछ कैटेगरीज में बांटा जाता है। जैसे अवधि के आधार पर विदेशी ऋण दो तरह के होते हैं, लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म डेप्ट। लॉन्ग टर्म डेप्ट में हम उन विदेशी उधारियों को शामिल करेंगे जिनकी ओरिजिनल मैच्योरिटी एक साल से ज्यादा होती है, जबकि शॉर्ट टर्म डेप्ट में उन ऋणों को रखा जाता है जिनकी ओरिजिनल मैच्योरिटी एक साल या उससे कम होती है। विदेशी ऋणों को दो और तरह से भी देखा जाता है, एक संप्रभु यानी सरकारी ऋण और दूसरा गैर संप्रभु ऋण। संप्रभु ऋण में तीन मदें शामिल हैं। पहली, वे ऋण जिसे भारत सरकार बाहरी सहायता कार्यक्रम के तहत हासिल करती है। दूसरा, आईएमएफ से ली गई उधारी, रुपये उधारी का रक्षा ऋण कंपोनेंट और विदेशी मुद्रा रक्षा ऋण। और तीसरी, सरकारी प्रतिभूतियों में विदेशी अप्रत्यक्ष निवेश। इसके अलावा जितने भी विदेशी ऋण लिए जाते हैं उन्हें गैर संप्रभु विदेशी उधारी में रखा जाता है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी। आज के सेशन में इतना ही। अगले सेशन में नए प्रश्नों के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।